एक कॉंग्रेस की सरकार थी लालू की सरकार थी आए दिन आतंकवादी हमला करते थे कोई जवाब नहीं दिया जाता था पुल्वामा में हमला हुआ एस्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में गुशकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है माताओ भाईयों बेनों सत्तर साल तक एक कॉंग्रेस और लालू प्रसाद गर में सवचाले नहीं दे पाये थे मोधी जी ने एक करोड एक सट लाख सवचाले लोगों को देने का काम किया है और डेड़ करोड लोगों को के घर में जल से नल पहुँचा है इससे बड़ी बात है वही मोधी जी ने बहुत बड़े बड़े काम किये हैं पाकिस्तान को एर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक करकर उसको जवाब देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी के नेता नरेंद्र मोधी में किया है एक कॉंग्रेस की सरकार थी लालू की सरकार थी आए दिन आतंकवादी हमला करते थे कोई जवाब नहीं दिया जाता था मोधी जी ने पुल्वामा में हमला हुआ एस्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में गुषकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है मुझे बताओ भाईयों बेनों पस्टिमी चमपारण वालों कस्मीर भारत का है या नहीं है मुझे सुनाए नहीं पड़ता है जोड़ से बलो है या नहीं है दारा 370 जानी चाहिए थी या नहीं जानी चाहिए थी मोधी जी ने 5 अगस्त 2019 को दारा 370 और 35 एको समाप्त करकर कस्मीर को हमेशा के लिए भादपा के साथ जोड़ने का काम करें अरे लालू प्रसाद यादव सोनिया गांदी नितिश कुमार जी की पाटी भी राज्यसभा में दारा 370 हटाने का विरौद करती थी ये तो हमारे साथ मगड़ दारा 370 हटाने का विरौद करते थे कहते थे कस्मीर में खून की नद्या बेह जाएगी माताओ भाईो बैनो ये मोधी सरकार है खून की नदिया छोड़ो किसी की कंकर चलाने की हिम्मत नहीं हुए मित्रो कंकर चलाने की हिम्मत और मोदी जी ने भारत माता के मुकुटमनिक असमीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जूरने का काम किया है माताओ भाईयो बेनो इस जंगलाज लाने वाले लालू के नेत्रुत में नितिजी बिहार का कल्यान नहीं कर सकते मैं आज आपको कहने आया हूँ अब समय आ गया है भारतिय जंता पार्टी की पूर्ण बहुमत की यहां सरकार बनानी है और इसकी सुरुवत दोजार चॉबीस के करनी है पस्तिम चंपारन वालों बताओ चॉबीस में सभी की सभी सीटों पर भारतिय जंता पार्टी को जिताओंगे क्या अरे ऐसे आवाज नहीं चलता मोदी जी तक आवाज जाना चाहिए बोलियो 24 में सभी सिटों पर भार्तिय जन्ता पार्टी को जिताएंगे क्या जोर से बोलियो जिताएंगे कमल के निसान पर बटन दबाएंगे मोदी जी को फीर से प्रदान मंत्री बनाएंगे जो जंगल राद लाएंगे उनको सत्ता के बहार करेंगे पक्का करेंगे